हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास आ गया है Infinix Zero 5G और आज के शुरू में मैं इसका अनबॉक्सिंग करूंगा, ओवरव्यू करूंगा, तो ये वीडियो आप स्टिल एंड तक देख लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, इन्फिनिक्स ने जो है फ्लिपकार्ट के साथ एक पार्टनरशिप किया है जहां पर आपको काफी बढ़िया बढ़िया ऑफर देखने को मिलेगा। क्या ऑफर है आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। फ्लिपकार्ट का जो अपग्रेड प्लान आता है स्मार्ट वाला, वहां पर आप जो है क्या कर सकते हैं, 70% पेमेंट देकर आप फ़ोन जो है घर में मंगा सकते हैं और बाकी का 30% जो है आप एक साल बाद पेमेंट कर सकते हैं, या फिर आप जो है फ़ोन को एक्सचेंज करके कोई नया फ़ोन ले सकते हैं। और दूसरा यहाँ पर जो है इन्फिनिक्स ने फ्लिपकार्ट के साथ पार्टनरशिप करके सबसे बड़ा कमाल दिखाया, वो है 12 मंथ नो कॉस्ट ईएमआई। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे 12 मंथ का नो कॉस्ट ईएमआई आप यहाँ पर जो है पेमेंट कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है आप या तो फुल पेमेंट का ईएमआई कर लीजिए, जहां पर आपको जो है कुछ अमाउंट देना पड़ेगा 12 महीने तक, या फिर दूसरा ऑप्शन है जहां पर आपको जो है 70% आप ईएमआई कर लीजिए और बाकी एक साल बाद 30% आप जो है पेमेंट कर दीजिए। तो ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं फ्लिपकार्ट की तरफ से, इन्फिनिक्स की तरफ से एक कोलैबोरेशन का, जो कि मेरे ख्याल से ये काफ़ी बढ़िया ऑफर दिया गया है। अगर आपके पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो आप फुल पेमेंट का 12 मंथ का ईएमआई करवा लीजिए और धीरे धीरे करके पैसा दे दीजिए। 12 महीना में आपका जो है सारा पैसा चुक जाए भी और फ़ोन भी आपका खुद का हो जाएगा। या फिर आप यहाँ पर जो है एक साल में फ़ोन चेंज करते रहते हैं तो स्मार्ट अपग्रेड पे प्लान पे जाइए और 70% पेमेंट कर दीजिए, बाकी का 30% आप एक साल बाद जो है एक्सचेंज कर लीजिए। तो ये जो है दो आपको खास ऑफर देखने को मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी बढ़िया ऑफर है। बाकी इसके प्राइस के बारे में मुझे कोई भी आइडिया नहीं है, 20,000 के नीचे आता है तो काफ़ी बढ़िया है। बाकी देखते हैं, फिलहाल करते हैं इसको अनबॉक्स।
सो इस बॉक्स की बात करें तो बॉक्स काफ़ी बड़ा है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और कुछ इस तरीके का नज़र आ जाता है। सभी जगह जो है यहाँ पर zero 5G वगैरह दिया गया है। पीछे की तरफ जो है आपको स्पेक्स देखने को मिल जाते हैं, जिसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करेंगे। और यहाँ पर जो है प्राइस मेंशन किया गया twenty four thousand nine ninety nine, but ये जो है 19,000 के आसपास के प्राइस का ही लॉन्च होगा। और बाकी सार वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर आपको हेड के मिल जाता है 0.948 WKG, body के लिए मिल जाता है 1.105 WKG। फिलहाल जो है इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। यहाँ पर जो है ये कुछ इस तरीके से ओपन होता है। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले हमें यहाँ पर जो है फ़ोन देखने को मिलता है और फ़ोन की तरफ आएंगे बाद में, पहले बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं। इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं यहाँ पर क्या-क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पर नीचे एक कंपार्टमेंट दिया गया है और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो इसके अंदर हमें जो है एक स्क्रीन गार्ड देखने को मिलता है, एक जो है टीपीयू केस देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, ठीक-ठाक क्वालिटी का है, ट्रांसपेरेंट। और यहाँ पर कुछ यूज़र मैनुअल गाइड देखने को मिलता है, डॉक्यूमेंटेशन, सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है और एक डॉलर का जो है एक्स क्लब मेंबरशिप वाला कार्ड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर हमें अंदर क्या देखने को मिलता है तो सी टाइप केबल दिया गया है जिससे आप जो है इसको चार्ज कर सकते हैं।
और साथ ही यहाँ पर जो है आपको 33 वॉट का एक फास्ट चार्जर प्रोवाइड करवाया जाता है, जिससे आप इस फ़ोन को जो है फास्टली चार्ज कर सकते हैं। बाकी बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। फ़ोन की बात करें तो फ़ोन देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और यहाँ पर कैमरा बम्प नहीं है, बॉडी के साथ ही इसे जो है मैच कर दिया गया। हालांकि बम्प है बट बॉडी के साथ इसको जो है इक्वल कर दिया गया है। और साइड की बात करें तो काफ़ी स्लिम है, आप इसे एक हाथ से बड़े आराम से होल्ड कर सकते हैं, कोई भी इशू नहीं होगा। बैक जो है पॉलीकार्बोनेट का है, तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट वगैरह काफ़ी जल्दी जो है कैच कर लेता है। इवन ब्लैक होने की वजह से यहाँ पर जो है डस्ट वगैरह काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। बट आपको बॉक्स के अंदर कवर दिया गया है, तो आप यहाँ पर जो है कवर लगा के रख सकते हैं, जिससे आपका फ़ोन यहाँ पर जो है सुरक्षित रहेगा स्क्रैचेस वगैरह से, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच का full H D plus 120 hertz display देखने को मिल जाएगा। और डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर देख पा रहे होंगे कितना स्मूथ है यहाँ पर। इवन अगर आप इसमें वीडियोस वगैरह भी देखते हैं ना, तो वीडियोस देखने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। बड़ा डिस्प्ले दिया गया है और यहाँ पर आपको डॉट नॉच दिया गया है, जिस वजह से यहाँ पर जो है वीडियो देखते वक्त आपको जो है अलाइंग फील नहीं होता है। और कलर वगैरह वीडियो में जो है काफ़ी पंची है, पॉपी है, जिस वजह से यहाँ पर जो है वीडियो का क्लियरिटी काफ़ी बढ़िया हो जाता है। और इनफैक्ट मूवी वगैरह अगर आप इसमें देखते हैं तो 128 डिस्प्ले होने की वजह से यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से आप मूवीज़ को एंजॉय कर पाइएगा। प्रोसेसर की बात करें तो इस फोन में आपको मीडियाटेक का Dimensity 900 5G चिपसेट देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पर आपको आठ जीबी का रैम देखने को मिलता है, जो कि LPDDR5 है, और एक सौ अट्ठाईस जीबी का आपको UFS 3.1 का स्टोरेज देखने को मिलता है। BGMI इसमें काफ़ी स्मूथली तरीके से चल जाता है। 60 FPS का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इवन यहाँ पर अगर आप BGMI खेलते हैं, आप BGMI के काफ़ी बड़े फ़ैन हैं, तो आपको जो है काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस होने वाला है इस फ़ोन में BGMI खेल के, क्योंकि डायमेंसिटी का 900 जो चिपसेट है ये बेसिकली गेमिंग के लिए ऑप्टिमाइज़ किया गया है। और यहाँ पर मुझे BGMI खेलकर काफ़ी मज़ा आया, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बाकी डेडिकेटेड गेमिंग रिव्यू जल्दी मेरे चैनल पे आएगा। बैटरी यहाँ पर 5000 मिली एम्पियर का देखने को मिलता है और यहाँ पर 33 वॉट का फास्ट चार्जर दिया गया है। चार्जिंग टेस्ट भी जल्दी आएगा, तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। सॉफ्टवेयर की बात करें तो आउट ऑफ बॉक्स आपका Android 11 देखने को मिलता है और यहाँ पर जो इनका खुद का कस्टम स्किन देखने को मिल जाता है XOS 10.0.0, जहाँ पर काफी सारे फीचर है और फीचर वीडियो भी मेरे चैनल पे जल्दी आ जाएगा, तो चैनल को होपफुली Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक दिया। साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल बॉटम फायर स्पीकर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है साउंड क्वालिटी मुझे ठीक ठाक लगा, काफी ज्यादा ग्रेट तो नहीं बोलूंगा, आप यहाँ पर खुद सुन पाइएगा।
सो, जैसे कि आपने सुना इसका साउंड क्वालिटी डिसेंट सा है, माइक थोड़ा दूर था, आपको थोड़ा धीमा ही सुनाई दिया होगा, बट ठीक ठाक है। सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। तो चेक करते हैं सबसे पहले फेस अनलॉक को। यहाँ पर मैंने लॉक किया, प्रेस किया, ओपन, और यहाँ पर तो थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगा रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लॉक स्क्रीन दिख रहा है, इंस्टेंटली अनलॉक नहीं हो जा रहा है फेस अनलॉक। अब यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट सेंसर को चेक करते हैं। ये मैंने लॉक किया और ये जस्ट मैं टच करूंगा और ये देखिए ओपन, मैंने टच किया ओपन, टच किया ओपन। तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट काम कर रहा है। बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू की, तो फ्रंट टॉप में मिल जाता है आपको ear speaker, sensor, front flash और पंच होल 16 मेगापिक्सल का front camera. Left hand side में आपको जो है सिम ट्रे देखने को मिलता है, जहां पर आप एट ए टाइम जो है दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। राइट हैंड साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है पावर बटन देखने को मिलता है, जहाँ पर स्कैनर भी दिया गया है, फिंगरप्रिंट और वॉल्यूम बटन देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको सेकंड नॉइस कैंसलेशन माइक देखने को मिलता है। नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको 3.5 ऑडियो जैक देखने को मिलेगा, प्राइमरी माइक देखने को मिलता है, सी टाइप पोर्ट दिया गया है, प्राइमरी स्पीकर देखने को मिलता है। पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस दिया गया है, 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है और क्वाड एलईडी फ्लैश दिया गया है। साथ साथ यहाँ पर इन्फिनिक्स 5G का जो है नीचे आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। कैमरा की बात करें तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है सिंगल एलईडी फ्लैश के साथ, और रियर में आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलता है 48 प्लस 13 प्लस 2 मेगापिक्सल का क्वाड एलईडी फ्लैश के साथ। कैमरा इंटरफेस की बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे एआई कैमरा दिया गया है, ऊपर में आपको जो है 2x टेलीफोटो लेंस ये दिया गया है बेसिकली, और यहाँ पर आप जूम कर सकते हैं 30x तक, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, काफ़ी ज़्यादा जूम हो जाता है। बाकी यहाँ पर जो है ऑल टोटल फीचर दिया गया है, short video, AI camera, beauty, portrait, pro, AR short, document, time lapse, ये सारे फीचर दिए गए हैं। इनको मैं डेडिकेटेड वीडियो में जो है एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल आप कुछ कैमरा सैंपल्स देख लीजिए। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो यहाँ पर स्कोर काफी बढ़िया है, four lakh eighty three thousand seven hundred twenty one. Geekbench 5 के स्कोर की बात करें तो सिंगल कोर में इसने स्कोर किया है 708, मल्टी कोर में स्कोर किया है 2184। वाइड बैंड सिक्योरिटी लेवल की बात करें तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर जो है एल थ्री का सपोर्ट दिया गया है, यानी कि आप अमेजॉन, नेटफ्लिक्स वगैरह में फुल एच डी कॉन्टेंट का मजा नहीं उठा पाएंगे। बाकी बात करते हैं सेंसर्स की, तो हर तरह का सेंसर दिया गया है, टेम्परेचर है, मैग्नेटिक है, जायरो है, लाइट है, प्रॉक्सिमेट्री है, स्टेप काउंटिंग है, ग्रेविटी है, हर तरह का सेंसर दिया गया है। सेंसर्स के मामले में यहाँ पर कोई भी कंजूसी नहीं किया गया है। मल्टी टच की बात करें तो ये जो है at a time five multiple touch को सपोर्ट करता है। टेन होता तो मेरे ख्याल से और भी अच्छा होता। कैमरा टू एपीआई की बात करें तो इस फोन में आपको कैमरा टू एपीआई का सपोर्ट दिया गया है, यानी कि आप गूगल कैमरा लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट आजकल कोई करता है? मुझे नहीं लगता कोई करता है।
सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को Infinix Zero 5G का अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया होगा। बाकी मेरी ओपिनियन की बात करें तो ये फोन जो है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इनफैक्ट अगर इसका प्राइस जो है अट्ठारह हज़ार रुपये होता है ना, तो भाई साहब गेमिंग के मामले में ये एकदम किंग रहेगा अट्ठारह हज़ार के बजट सेक्शन में। और इनफैक्ट इस बार जो है टेलीफोटो लेंस दिया गया है, जिसमें से आप पोर्ट्रेट शॉट काफ़ी बढ़िया कैप्चर कर सकते हैं और थाउजेंड एटी पी पे सिक्सटी एफ पी एस पे आप वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर आप यूट्यूब वगैरह या फिर नॉर्मल जो है वीडियो वगैरह शूट करते हैं ट्राइपॉड पे रखिए तो आपको काफ़ी बढ़िया फुटेज जो है इससे मिलेगा। और थर्टी एफ पी एस पे स्टेबलाइजेशन भी काफ़ी बढ़िया दिया गया है। तो आफ्टर ऑल जो है इस बार इन्फिनिक्स में सच में काफ़ी बढ़िया जो है यहाँ पर अपग्रेड किया है। और अब यहाँ पर जो है इन्फिनिक्स धीरे धीरे रियलमी, रेडमी जैसे जो है बड़े बड़े कंपनी को जो है टक्कर देने के काबिल हो चुका है। तो फिलहाल आपके जो है ओपिनियन क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। बाकी आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको जो नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूँ। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोज आएंगे तो चैनल को डेफिनेटली Subscribe कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए आरजे टेक्निकल्स के साथ।